नमस्कार मैं आनंद मैं बिहारी नियूस से आज मैं आपको बताने जा रही हूं बीते 24 घंटे में मानसु उन्तक के जारखंद के जमसेतपूर की तरफ सिफ्थ होने के कारण से फिलहाल बिहार में भारी वर्षा के हालात तल गये हैं मौसम वैग्यानिकों के माने तो दक्षिन बिहार में बहुत सारे अस्थानों पर हलकी सी मध्यम वर्षा हो सकती है जबकि उत्तर बिहार में एक दो अस्थानों पर आंसिक वर्षा होगी इधा जहार खंद तथा गंगेटिक पस्सिम बंगाल के तरफ बन रहा कम दबाव का इलाका फिलहाल कमजोर हो गया है इससे 31 जुलाई से होने वाली संभावित वर्षा के हालात कुछ दिनों के लिए तल गए हैं पिछले तीन वर्षों में इस साल जुलाई बहतर रहा मौसम वैग्यानिकों का कहना है कि इस वर्ष हुई वर्षा के हालात जुलाई में अच्छे रहे हैं वर्ष 2017 में जुलाई में सामानी से 7 फिष्टी अधिक वर्षा हुई थी जबकि साल 2018 में सामानी से 16 फिष्टी कम वर्षा रिकॉर्ड की गई थी इस बार सामानी से 30 फिष्टी अधिक वर्षा जुलाई में रिकॉर्ड हो चुकी है जुलाई महीने को समाप्त होने में दो दिन बाकी है ऐसे में यह आकड़ा और बदसक्ता है प्रदेश के बहुत सारे हिस्सों में रविवार को भी वर्षा रिकॉर्ट की गई पिछले 24 घंटों में गया में 17.9 mm वर्षा हुई पत्ना में मामुली बुंदा बांदी हुई तथा दिन भर लोग उमस्भरी गर्मी से परिशान रहें पुर्णिया में भी छित्पूर बुंदा बुंदी हुई मौसम व्यग्यानिकों की माने तो प्रदेश के बहुत सारे भागों में आंसिक बादल चाये रहेंगे सुमवार को भी पत्ना, गया, भागलपूर और पुर्णिया में आंसिक वर्षा हो सकती है अगर यही वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे यूटुब चैनल बिहारी न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूने अगर यही वीडियो आप हमारे फेस्ट्बुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज लाइक एम सेयर करें धन्यवाद